ऐसा कई उदाहरण है। इसलिए बेईमानों के साथ कोई कोमल मनोभाव रखना नहीं चाहिए।
अखंड भारत का लक्ष्य पूरा कैसे होगा?
अखंड भारत का लक्ष्य देखिए, भारत एक चिन्मयी शक्ति है, हमारा विश्वास है। ये मिट्टी का विस्तार नहीं है।
जी।
भगवत पाद आद्य शंकराचार्य ने बोले कि प्रातः स्मरामि शुभदांग वरदांग वरेण्यम सिंधुर्मि धौत चरणम सुधियाम शरण्यम। वेद कहते हैं माता भूमि पुत्रो हम पृथिव्याः। और भगवत भगवान श्री रामचंद्र ने बोला अपि स्वर्णमयी लंका नमे लक्ष्मण रोचते जननीम जन्म भूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी। स्वामी विवेकानंद कहते हैं भारत माता एक अखंड सांस्कृतिक चेतना, यही एकमात्र जीवंत जागृत देवता। अब भारत माता नरबलि चाहती है, पशु बलि नहीं, सहस्त्र युवक बलि। बंकिम चंद्र वंदे मातरम में गाए हैं, तुम ही दुर्गा दश प्रहरण धारिणी कमला कमलदल विहारिणी वाणी विद्यादायिनी नमामि त्वांग नमामि कमलाम अमलाम अतुलाम सुजलाम सुफलाम मातरम वंदे मातरम। और स्वामी रामतीर्थ कहते हैं मैं हूँ भारत माता, हिमालय मेरा मस्तक और कन्याकुमारी मेरा चरण, सौराष्ट्र बंग और बंग बंग सागर मेरा, सौराष्ट्र और गंगा सागर मेरा प्रसारित बाहु जुगल। और मैं जब चलता हूँ भारत माता चलती है, मैं सोने से भारत माता सो जाती है, मैं जागृत होने से माता जागृत होती है। ऐसा कई महापुरुषों ने भारत माता के बारे में बोले कि एक अखंड सांस्कृतिक चेतना। श्री अरविंद कहते हैं कि भारत माता महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वती माहेश्वरी स्वरूपिणी चिन्मयी जगत जननी भारत माता। ऐसी भाव जब आएगा तब हो सकता है। ऋषि अरविंद ने बोला कि this division, this partition is very unnatural and this must go, India will be united. कई महापुरुषों ने भारत की एकता के बारे में बोले हैं और मैं भी चाहता हूं कि भारत पुनः अखंड हो। भारत अखंड हो का मतलब क्या है? न केवल पाकिस्तान, हम यदि भारत का इतिहास को अनुध्यान करेंगे तो अफगानिस्तान भी भारत में था।
अफगानिस्तान बिल,
डेढ़ सौ फुट वाली बौद्ध मूर्ति कोई मुसलमानों ने नहीं बनाया होगा।
बिल्कुल।
और ये तिब्बत भी भारत में था और नेपाल भी भारत में था और ये म्यांमार भी एक दिन भारत में था।
बिल्कुल।
इसलिए पाकिस्तान तो भारत में था ही, बांग्लादेश में था ही।
अभी तो था।
ये रिसेंटली सौ वर्ष के अंदर गया और हजार साल पहले को गया।
हाँ
लेकिन जो भारत से बिछड़ गया है उधर अग्नि जलती है, डेमोक्रेसी विपन्न हो जाता है। इसलिए दो प्रकार की एकता हो सकती है, एक सामरिक विजय कुछ स्थान पर और एक सांस्कृतिक विजय। श्री रामचंद्र ने पूरे हिंदुस्तान में जो अश्वमेध यज्ञ किया, सांस्कृतिक विजय, उन्होंने लंका पर विजय प्राप्त किया, लेकिन उनको साम्राज्य में शामिल नहीं किया, उनको राजतंत्र, उनको रावण का भाई को बचा दिया।
संस्कृत। साम्राज्य बिल्कुल। जो न्याय जो न्यायोचित था उन्होंने किया।
किष्किंध्या पर विजय किया, लेकिन उनको साम्राज्य में शामिल नहीं, सुग्रीव को ऐसा ऐसा भी हम कर सकते हैं।
सुग्रीव को सौंप जी।
और फिर मुझे लगता है कि पाकिस्तान के बारे में थोड़ा अलग सोचना पड़ेगा। पूर्ण विजय की करो प्रतिज्ञा, असमंजस को छोड़ दो, हिंदुस्तान बचाना है तो पाकिस्तान तोड़ दो।
तो चलिए पाकिस्तान तोड़ दो। संसद में शायद आप इकलौते ऐसे व्यक्ति होंगे जो धारा प्रवाह।